हाय एवरीवन, शुरू करते हैं कुछ लेटेस्ट न्यूज़ से। Hyundai Venue के एन लाइन लॉन्च होने के बाद 7 सितंबर को Citroen C5 का फेसलिफ्ट लॉन्च होने वाला था। 6 सितंबर को भी यही था कि भाई अगले दिन लॉन्च होगा। इनफैक्ट 7 सितंबर यानी कि आज भी सुबह साढ़े नौ बजे तक यही था कि आज लॉन्च होने वाली है। सडनली वो आज का कल हो गया दोपहर के ढाई बजते ही। लगता है कि सिट्रन वालों को अपना इंट्रोडक्टरी प्राइस डिसाइड करने में टाइम लग रहा है। अगर बात करते हैं गाड़ी के लॉन्चेस के डिले होने की, गाड़ी के प्राइसेस ना डिसाइड होने की, तो हाई राइडर के लिए काफ़ी सारे मीडिया हाउसेज ने कहा था कि फर्स्ट वीक ऑफ सितंबर में इसके प्राइसेस रिवील हो जाएंगे। इनफैक्ट कुछ जगहों में तो फर्स्ट सितंबर भी कहा था। सेवन सितंबर हो गया है और उसका कुछ अता पता नहीं। लेकिन मारुति ग्रैंड विटारा का एक अपडेट आया है कि फाइनली सारा का सारा मानसून सीजन निकालने के बाद लास्ट वीक ऑफ सितंबर में शायद इसका प्राइस रिवील होगा and first week of October से इसकी डिलीवरी स्टार्ट होंगी। मिड सितंबर तक इसके मॉडल शोरूम में आ जाने चाहिए, जिसके अंदर कि हम इसका प्रोडक्शन रेडी मॉडल देख सकते हैं एंड शायद हो सकता है कि टेस्ट ड्राइव मॉडल्स भी अवेलेबल हो। मैं अभी भी इन सारी चीज़ों के आगे शायद कह रहा हूँ क्योंकि जिस तरह से इनका प्राइस रिवील और इनका लॉन्च डेट डिले पे डिले होता जा रहा है, कुछ भरोसा नहीं है कि लोग बाद में बोले कि नहीं नहीं अभी हमें थोड़ी सी और चीज़ों पे काम करना है, अभी दो हफ्ता और डिले हो रहा है। चलो जैसे कुछ अपडेट होगा आप लोगों के साथ शेयर करता रहूँगा। नेक्स्ट थिंग, 8 सितंबर यानी कि कल महिंद्रा की XUV 400 launch होने वाली है। महिंद्रा ने 8 सितंबर क्यों चूज किया है? वेल, अगर आप महिंद्रा XUV 400 की मिनी साइट पे जाओगे तो आपको पता चलेगा कि महिंद्रा ने 8 सितंबर शायद इसलिए चूज किया हुआ है क्योंकि वो वर्ल्ड ईवी डे है और लिखा भी हुआ उन्होंने वेबसाइट पे, revealing something fun this world EV day. लेकिन आप एक हल्का सा गूगल सर्च करोगे तो आपको पता चलेगा कि वर्ल्ड ईवी डे 8 सितंबर को नहीं 9 सितंबर को होता है। अब कहीं ऐसा ना हो कि ये सुन के महिंद्रा वाले भी Citroen C5 की तरह XUV 400 का लॉन्च भी एक दिन आगे डिले कर दें। आजकल हर जगह डिले है, गाड़ी बुक कराने जाओ तो डिले, गाड़ी की डिलीवरी चाहिए हो तो डिले, गाड़ी का प्राइस अनाउंसमेंट करवाना हो तो डिले, गाड़ी का लॉन्च करना हो तो डिले। लेकिन एक चीज़ है जिसके अंदर आपको कोई डिले नहीं नजर आएगा और वो होता है लोगों के ओपिनियन में। फिफ्थ सितंबर को Cyrus Mistry जी का एक्सीडेंट हो गया अपनी Mercedes Benz GLC में, in which he died on the spot unfortunately. इसकी सारी की सारी एनालिसिस एक्सीडेंट की मैंने इस वीडियो के अंदर शेयर करी हुई है, अगर आप चाहो तो देख सकते हो। खैर इस वीडियो में मैंने ये डिस्कस किया था कि गाड़ी के अंदर दो चीज़ें थी। पहली बात तो it was being driven at 130 to 140 K M P H and secondly Cyrus Mistry ji was sitting on the rear seat and he was not wearing a seat belt. और इस चीज़ के ऊपर रिएक्ट करते हुए सारे लोगों ने सीट बेल्ट की खूब बातें करी हैं, airbags की बातें करी हैं, गाड़ी की बिल्ड क्वालिटी की बात करी है, सड़कों की बात करी है, इंजीनियरिंग की बात करी है, गड्ढों की बात करी है, लेकिन ओवर स्पीडिंग की ज़्यादा लोगों ने बात नहीं करी। चलिए देखते हैं। सबसे पहला ट्वीट आता है आनंद महिंद्रा जी का, जिसमें कि उन्होंने कहा है कि वो खुद भी गाड़ी में पीछे बैठ के सीट बेल्ट पहनते हैं और रिक्वेस्ट करते हैं सबसे कि हम सब भी रियर सीट बेल्ट पहने। चलो जी मान लेते हैं, लेकिन ओवर स्पीडिंग की कोई बात नहीं करी। उसके बाद कुछ रिएक्शंस हमारे बॉलीवुड से भी आए थे। दिया मिर्ज़ा जी ने भी ये कहा था कि सीट बेल्ट पहननी बहुत ज़रूरी है। चलो जी ठीक है, मान लिया। उसके बाद पूजा भट्ट जी भी निकल के आई, वो कहती है कि पॉट होल्स की दिक्कत को क्यों नहीं फिक्स किया जाता, सड़कों को मेंटेन क्यों नहीं किया जाता। बात तो सही है, लेकिन ये गाड़ी जो थी वो हाईवे पे चल रही थी और एक्सीडेंट पॉट होल की वजह से नहीं हुआ था। बट येस, पॉट होल वाली जो दिक्कत है और जो सड़कों की मेंटेनेंस की बात है वो भी जेन्युइन है। लेकिन इस केस में अगर ओवर स्पीडिंग की भी बात हो जाती तो एनीवे कोई बात नहीं। इतने बड़े हादसे के बाद ऑब्वियसली गवर्नमेंट तक भी ये मैसेज काफ़ी क्लियरली पहुंच गया कि रोड सेफ्टी और सेफ ड्राइविंग कितनी इंपॉर्टेंट है। इन चीज़ों के ऊपर एक डिसीजन लेते हुए हमारे union minister of highway and road transport mister Nitin Gadkari ji ने कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजंस लिए हैं। पहली बात, उन्होंने कंज्यूमर अफेयर्स मिनिस्ट्री को ये लिखा है कि कुछ ऐसे डिवाइसेस आते हैं जिनको अगर आप सीट बेल्ट के बकल में डाल दो तो सीट बेल्ट का जो रिमाइंडर होता है वो बंद हो जाता है। तो वो जो डिवाइसेस हैं आई थिंक वो अंडर हंड्रेड रुपीज़ में अवेलेबल हैं, they have been banned. Secondly, government ने ये भी डिसीजन लिया है that very soon they will be coming with an official notification जिसके अंदर फ्रंट सीट बेल्ट्स की तरह रेयर सीट बेल्ट रिमाइंडर्स भी होंगे। यानी कि अगर गाड़ी चलेगी और कोई पिछली सीट पे बैठा है और वो बेल्ट्स नहीं बकल अप करता तो गाड़ी के अंदर रिमाइंडर बजेगा विच विल मेक श्योर कि आप सीट बेल्ट लगाओ। उसी के साथ साथ उन्होंने ये भी डिसाइड किया है कि वो जितने भी मेजर हाईवेज़ हैं उनके ऊपर एक ऑडिट करवाएंगे, सेफ्टी ऑडिट, जिसके अंदर की हाईवेज़ के ऊपर जितने भी ब्लाइंड स्पॉट्स हैं वो सारे डिटेक्ट किए जाएंगे एंड उन ब्लाइंड स्पॉट्स को हटाने की कोशिश करी जाएगी। उनका ये मानना है कि कई बार जब बड़े बड़े नेशनल हाईवेज डिज़ाइन होते हैं तो काफ़ी सारी D P Rs, detailed project reports faulty होती हैं जिनकी वजह से ब्लाइंड स्पॉट्स रह जाते हैं which are prone to accident. ये भी काफ़ी अच्छा डिसीजन है, सेफ्टी ऑडिट होना भी चाहिए एंड अगर हाईवेज हमारे और भी ज़्यादा सेफ हो जाएँ तो क्या बात है। नेक्स्ट, फर्स्ट अक्टूबर से सिक्स airbags आने कंपलसरी होने वाले थे, but currently that decision has been put on hold. Government ने बोला है कि इस डिसीजन को हम इंप्लीमेंट करेंगे, अभी इमीडिएटली नहीं, कुछ कंस्ट्रेंट्स हैं लेकिन आगे चल के ज़रूर करेंगे। इन सब चीज़ों के अंदर मुझे ऐसा लगता है कि ओवर स्पीडिंग एक ऐसी चीज़ है which has somewhere been missed out. वो जो लेडी डॉक्टर थी जो कि इतनी तेज़ गाड़ी चला रही थी, वो भी एक बहुत बड़ा रीज़न था इतने बड़े फेटल एक्सीडेंट का। मान लो कि वो सीट बेल्ट पहन भी लेते हैं, मान लो कि एयरबैग पीछे भी होता, तो भी वो एकदम अनस्कैथ्ड बाहर तो नहीं निकलते। आगे के जो पैसेंजर्स थे उन्होंने तो सीट बेल्ट पहन रखी थी, उनको भी काफ़ी सीरियस इंजरीज आ रखी हैं। सो, सारी डिस्कशन सीट बेल्ट और एयरबैग के ऊपर जब हो रही है तो मुझे ऐसा लगता है कि ओवर स्पीडिंग एक ऐसी चीज़ है which has been missed out. इस एक्सीडेंट को काफ़ी सीरियसली लिया जा रहा है एंड इसके ऊपर एक डिटेल्ड पुलिस इन्वेस्टिगेशन हो रही है जिसके अंदर की पुलिस ने मर्सिडीज बेंज के ऑफिशियल्स को भी बुलाया है, रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस से रिपोर्ट मांगी हुई है, कलीना फोरेंसिक लैब से रिपोर्ट मांगी हुई है और काफ़ी आई विटनेसेस के स्टेटमेंट्स भी कलेक्ट किए हैं। लेकिन मर्सिडीज वाले काफ़ी कोऑपरेट कर रहे हैं। उन्होंने ये कहा था कि जी आप हमें बुला के स्पेसिफिक क्वेश्चंस के आंसर्स मत मांगिए, हमें गाड़ी के अंदर एक इलेक्ट्रॉनिक डेटा चिप होती है जो कि गाड़ी के सारे पैरामीटर्स को रिकॉर्ड करती है एट एवरी मोमेंट। तो जाहिर सी बात है कि जब भी गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था उस मोमेंट पे गाड़ी के जो भी डेटा पॉइंट्स थे, जो भी पैरामीटर्स थे, वो सारे के सारे उस डेटा चिप के अंदर सेव थे। सो मर्सिडीज हैज रिक्वेस्टेड कि हमें आप वो डेटा चिप दे दीजिए, हम उसको एनालाइज करके आपको सारी डिटेल्स दे देंगे। इससे इन्वेस्टिगेशन का जो स्कोप है वो सिर्फ उन चंद सवालों तक लिमिटेड नहीं रहेगा, इन्वेस्टिगेशन को और ज़्यादा ब्रॉडन किया जाता है क्योंकि पुलिस अथॉरिटीज़ के पास सारी इन्फॉर्मेशन होगी। तो इसलिए मर्सिडीज बेंज के पुणे ऑफिस से छह ऑफिशियल्स गए हैं और उस डेटा चिप को रिट्रीव करके उन्होंने जर्मनी भेजा है। वेरी कोऑपरेटिव मर्सिडीज। लेकिन मर्सिडीज वाले भी सोच रहे होंगे कि यार हमारी जान पर अच्छी आफत आ गई, हमारे ब्रांड इमेज के ऊपर काफ़ी कीचड़ उछल रही है क्योंकि हमें भी घसीटा जा रहा है न्यूज़ के अंदर, हमारी भी काफ़ी बातें हो रही हैं कि हमारी कार कितनी सेफ है, सेफ्टी रेटिंग के ऊपर भी क्वेश्चन उठाए जा रहे हैं एंड पुलिस भी हमसे क्वेश्चन कर रही है। मर्सिडीज बेंज को लग तो रहा होगा कि यार जिसने इतनी तेज़ गाड़ी चलाई है थोड़ा सा उनके बारे में ही बात कर लो। वेल don't worry Mercedes, ऐसा पहली बार नहीं हुआ है। आज से आठ साल पहले 2014 के अंदर जब हमारे union rural development minister mister Gopinath Munde ji का एक्सीडेंट हुआ था in which he also died unfortunately तो वो मारुति एस एक्स फोर की पिछली सीट पे बैठे हुए थे। उन्होंने भी रियर सीट बेल्ट नहीं पहनी हुई थी एंड उस time Maruti S X four के सेफ्टी पैरामीटर्स के ऊपर भी बहुत सवाल उठाए गए थे। दुख की बात यह है कि ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ है कि एक वीआईपी की रियर सीट बेल्ट ना पहनने की वजह से डेथ हुई है। पहले भी एक बहुत बड़े वीआईपी की सिमिलर कंडीशंस में डेथ हुई थी, जब वो एक एस एक्स फोर में जा रहे थे, पिछली सीट में बैठे हुए थे और एक साइड से आती हुई ओवर स्पीडिंग टाटा इंडिका ने आके उनकी गाड़ी को इम्पैक्ट किया था। उस टाइम टाटा इंडिका जो चलाने वाला था he was on the front seat seat belt पहनी हुई थी, वो बच गए। एस एक्स फोर के अंदर गोपीनाथ मुंडे जी पीछे बैठे थे, रियर सीट बेल्ट नहीं पहनी थी, ही एक्सपायर्ड। और उनकी फ्रंट सीट्स के अंदर ड्राइवर एंड पैसेंजर साइड पे दो लोग बैठे हुए थे, उन्होंने सीट बेल्ट पहनी हुई थी, they survived. Similarly Cyrus Mistry ji के केस के अंदर भी वो और मिस्टर जहांगीर पंडोले पीछे बैठे थे without seat belts, they expired. आगे जो दो पैसेंजर्स बैठे हुए थे उन्होंने सीट बेल्ट पहनी हुई थी, आईसीयू में है but they survived. Moral of the story is कि जब भी कोई बहुत बड़ा हादसा होता है जिसमें कि बहुत बड़े लोग इन्वॉल्व होते हैं, तभी ये हम सब के लिए एक वेकअप कॉल होती है कि हमें ये करना चाहिए, हमें वो करना चाहिए, लेकिन उसके बाद एवरीथिंग सेटल्स डाउन एंड सब लोग सब कुछ भूल जाते हैं। ये रेयर सीट बेल्ट्स का और सेफ्टी का पहली बार मुद्दा नहीं उठा है, पहले भी उठ चुका था, लेकिन आज भी लोग जो हैं थोड़े से केयरलेस रहते हैं, रेयर सीट बेल्ट्स नहीं पहनते हैं। एंड अब एक और एक बड़ा हादसा हुआ है, उसके बाद अब इस चीज़ को एनफोर्स किया जा रहा है थ्रू लॉ। और मैं ऑनेस्टली एक बात बता दूँ, काफ़ी सारे लोग मेरे से कार सेफ्टी के बारे में बहुत क्वेश्चंस पूछते हैं, आप लोग देख सकते हैं comment बॉक्स में आते रहते हैं। लेकिन मारुति एस एक्स फोर वो तो उतनी ज़्यादा सेफ नहीं थी। चलो मान लिया मारुति की कार थी, एस एक्स फोर थी, थोड़ी सस्ती कार थी, उतने ज़्यादा airbags उसमें नहीं थे, लेकिन मर्सिडीज बेंज तो एक एक्सपेंसिव कार है, पैंसठ सत्तर लाख की गाड़ी है, सात airbags हैं, फाइव स्टार रेटिंग है। लेकिन मारुति एस एक्स फोर के अंदर भी जो रेयर पैसेंजर थे वो एक्सपायर हो गए, मर्सिडीज बेंज जी एल सी के अंदर भी जो रेयर सीट पैसेंजर थे वो भी एक्सपायर हो गए। और बात सिर्फ सात लाख की गाड़ी और सत्तर लाख की गाड़ी की नहीं है, सात करोड़ की भी अगर गाड़ी होगी ना, उसके अंदर भी कोई बैठ के एक्सपायर हो सकता है, अगर वो बिना सीट बेल्ट के चलेगा, अगर वो प्रॉपर सेफ्टी प्रोटोकॉल्स फॉलो नहीं करेगा और वो गाड़ी को डेढ़ सौ दो सौ पे उड़ाएगा। हाँ, इंजरी का इम्पैक्ट थोड़ा कम हो सकता है, इंस्टेंट डेथ ना होके शायद हो सकता है कि कोई हैंडीकैप्ड हो जाए, but there is no car which can ensure hundred percent safety कि आप कैसे भी बैठो, कुछ भी करो, कितनी भी तेज़ चलाओ, आपको कुछ नहीं होगा। गाड़ी एक सेकेंडरी चीज़ है, गाड़ी जो भी सेफ्टी और प्रोटेक्शन ऑफर करती है वो एक बोनस है। मेन चीज़ होती है ड्राइवर के ऊपर कि वो कैसे गाड़ी चला रहा है। आज से तीस साल पहले जब देश के अंदर एम्बेसडर और फिएट बिका करती थी, ना उनमें कोई सीट बेल्ट थी, ना उनमें कोई airbags थे, ना ही शायद उनका कोई क्रैश टेस्ट इतना ज़्यादा इंटेंसिवली होता होगा, और स्टार रेटिंग तो किसी को कभी पता भी नहीं होती होगी कि इन गाड़ियों की क्या है। उन गाड़ियों के अंदर भी एक्सीडेंट्स होते थे, उन गाड़ियों के अंदर भी सेफ ड्राइविंग होती थी, उन गाड़ियों में भी लोग बच जाया करते थे, उन गाड़ियों के अंदर भी लोग मर जाया करते थे। सो कार एक मशीन है, if used properly it can assist you, if used improperly it can kill you. तो ये थे थोड़े से क्विक अपडेट्स एंड इस एक्सीडेंट के चलते या वैसे भी कार सेफ्टी वर्ल्ड के अंदर और कार रेगुलेशंस के अंदर जो भी चेंजेस होते रहेंगे मैं टाइम टू टाइम आप लोगों के साथ share करता रहूँगा और थोड़ा सा शायद अपना ज्ञान भी ऐड कर दूँ। बाय।